आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है siddhant agnihotri, study glows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। green tax की दोस्तों हम बात करेंगे, ये इंपॉर्टेंट है काफ़ी, इकोनॉमिक्स के Current affairs है दोस्तों, और आप इस कोर्स को अवेल कर सकते हैं। बहुत ही शानदार कोर्स है। साथ ही साथ दो अक्टूबर को हमारा महा टेस्ट होगा। इस महा टेस्ट में जो जीतेगा भाई उसको UPSC Foundation course free, और भी जीतने वालों को, मतलब जिनकी फाइव रैंक, टॉप फाइव तक रैंक आएगी, आकर्षक इनाम है। तो आप ज़रूर आइए, हमारा हमारा जो टैक्स बोल रहा हूँ, हमारा जो ऐप आप ज़रूर डाउनलोड करिए। फिलहाल हम green tax की बात करेंगे, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। भाई देखो, हरा कर <laughs> green tax, तो union minister for road transport and highways ने इन्होंने ये प्रपोजल जो है, ये जनवरी की न्यूज़ है लेकिन इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में पूछा जाएगा। ये प्रपोजल्स अप्रूव किए हैं। सबसे पहले green tax लगाओ ओल्ड व्हीकल्स पे, जो पुरानी गाड़ियां हैं ना, जो एनवायरनमेंट को पॉल्यूट कर रही हैं, पुरानी गाड़ियों को, मतलब कितनी भी पुरानी हो जाए, सौ दो सौ साल पुरानी भी हो जाए, आपकी गाड़ी की भी एक लाइफ होती है, ठीक है, पंद्रह साल की मैक्सिमम लाइफ है, उसके ऊपर आप समझिए आपको डी रजिस्ट्रेशन करवाना पड़ेगा और आपकी जो व्हीकल उसको उसको स्क्रैप किया जाता है। तो इसमें यही है कि the policy of D, दूसरा पॉइंट यही है, the policy of de registration and scrapping of vehicles, vehicle को स्क्रैप खत्म करना पड़ेगा, कबाड़ी में बेचो जो कि पंद्रह साल से ऊपर है। फिर जो भी green tax से रेवेन्यू कलेक्ट होगा वो एक सेपरेट अकाउंट में रखा जाएगा और पॉल्यूशन के ही लिए यूज किया जाएगा, ठीक है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तो green tax जो है that is imposed, ministry of road and transport and highway ने green tax इंपोर्ट किया है। आठ साल से अगर आपका व्हीकल पुराना है तो आपके ऊपर green tax लगेगा। दस से पच्चीस परसेंट रोड टैक्स है, इतना ही green tax लगाया जाएगा और जो रेवेन्यू है वो एक अलग डिपार्टमेंट में रखा जाएगा। ओके, अच्छा, कौन कौन एग्जेम्पशन है भाई? Electric vehicles, e vehicles always exempted, क्योंकि वो पॉल्यूशन ही नहीं करते हैं। जो सीएनजी पे चल रहे हैं, एथेनॉल या एलपीजी पे चल रहे हैं, क्योंकि इससे भी पॉल्यूशन नहीं होता है। फार्मिंग व्हीकल जैसे ट्रैक्टर, हार्वेस्टर्स, टिलर्स, उनको भी एग्जेम्प्ट किया गया है। green tax को पॉल्यूशन टैक्स बोला जाता है। जो भी गुड्स, जो व्हीकल्स एनवायरमेंट पॉल्यूशन करते हैं, जब गुड्स भी एनवायरमेंट कुछ भी कुछ मान लीजिए बना रहे हैं, अब खूब कार्बन डाइऑक्साइड, कार्बन मोनोऑक्साइड जो है वो एनवायरमेंट में जा रही है, तो green tax लगाया जाता है। इससे ये होता है कि आपका कार्बन फुटप्रिंट जो है वो कम हो सके, ठीक है। आप ऐसे व्हीकल्स ना यूज करें जो कि एनवायरमेंट को, क्योंकि पॉल्यूशन, कल ही दोस्तों डब्ल्यू एच ओ ने अपने नॉर्म्स रिवाइज किए हैं और इसमें एयर क्वालिटी इंडेक्स को जांचा है। अब भारत में एयर क्वालिटी इंडेक्स बहुत बुरी है, बड़े शहरों में दस से बारह गुना ज्यादा हमारी जो हवा है वो खराब हो चुकी है, यानी कि टेक्निकली पूरा भारत पॉल्यूट हो गया है। तो पॉल्यूशन को कंट्रोल करना इस समय प्रायोरिटी पे है। तो वही है कि भाई नए व्हीकल्स पे ये लोग स्विच हो, मोटिवेट करें कि नए व्हीकल्स पे स्विच हो, व्हीकल जो है वो लेस पॉल्यूशन करें और ओवर ओवरऑल पॉल्यूशन जो है वो कम हो, ठीक है। तो ये चीज है। अब डिफरेंशियल टैक्सेशन की बात करें तो पर्सनल व्हीकल्स जो हैं, जो आपके पास खुद के व्हीकल्स होते हैं, They will be charge green tax जब जैसे ही पंद्रह साल, मतलब पंद्रह साल का सर्टिफिकेट होता है, ठीक है, इसके बाद जैसे ही आप रिन्यू करेंगे अपने आप अपडेट हो जाएगा और उसके बाद green tax लगेगा। पब्लिक ट्रांसपोर्ट व्हीकल इसमें आएंगे, जैसे सिटी बसेस, उसको कम green tax देना पड़ेगा, पब्लिक व्हीकल ज़्यादा पुराने होते हैं। पचास परसेंट सबसे ज़्यादा green tax देना पड़ेगा जो कि हाईली पोल्यूटेड सिटीज में व्हीकल्स रजिस्टर्ड है, तो पचास परसेंट रोड टैक्स का आधा देना पड़ेगा। ऐसे तो रोड टैक्स का दस से पच्चीस परसेंट आपको देना है, ओके। तो ये चीज़ है, फ्यूल पे डिपेंड करता है बेसिकली। अब वही है carbon dioxide, carbon monoxide, nitrogen oxide, इन सबको ये जो मेजर पॉल्यूटेंट्स हैं इनको खत्म करने के लिए, और ये सब पॉल्यूटेंट जो हैं वो व्हीकल से निकलते हैं, ये cancer, respiratory disease, cardiovascular elements ये सब करते हैं। इसी को ही काउंटर करने के लिए ये green tax लाया गया है, ठीक है। तो ये आप देख ही सकते हैं सारी चीज़ें, एग्जेम्पशंस मैं आपको बता ही चुका हूँ। तो बेनिफिट्स वही है कि सबसे पहले तो एनवायरनमेंट पोल्यूट नहीं होता है और जो लोग हैं वो लेस पोल्यूटिंग व्हीकल्स पे शिफ्ट होते हैं। और सिंपल है, ये पॉल्यूटर पेज प्रिंसिपल पे काम करता है कि भाई जो पॉल्यूट करा वो पे करे, हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं है। अब आपको ज़्यादा पे करना पड़ेगा तो बोलेंगे यार इस इतनी खर्चीली गाड़ी हो गई है, इससे अच्छा इसको डंप कर दो। पॉल्यूटर पे प्रिंसिपल आपको बता दूं कि 1992 रियो डिक्लेरेशन का पार्ट है, ध्यान दीजिएगा, रियो डिक्लेरेशन का पार्ट है, पॉल्यूटर पेज प्रिंसिपल पूछा जा सकता है, तो रियो डिक्लेरेशन का पार्ट है, ये मत भूलिएगा। कार्बन प्राइसिंग की बात करें, भारत कार्बन प्राइसिंग करता है, अमेरिका कार्बन प्राइसिंग करता है, चाइना, जापान कार्बन प्राइसिंग करता है। क्लाइमेट इंपैक्ट से ये देश बहुत हिट हैं। अमेरिका, चाइना ये दो सबसे ज़्यादा कार्बन प्रोड्यूसिंग देश हैं। ग्रीन हाउस गैस एमिशंस इन देशों से सबसे ज़्यादा होता है, तो स्मार्ट अप्रोच हमको चाहिए। भारत भी कम नहीं है, तीसरे नंबर पे, टॉप टेन में से पांच शहर तो भारत के ही हैं। तो कार्बन प्राइसिंग क्या होता है कि भाई जो ग्रीन हाउस गैस एमिशंस हैं, ठीक है, जो कि क्रॉप्स को डैमेज करते हैं, हीट वेव्स मतलब जो हेल्थ केयर जिसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा है, प्रॉपर्टी लॉस होती है, तो ये इस ये जो डैमेज होता है ना, जैसे क्रॉप्स को डैमेज किया तो अच्छा खासा पैसा गया है ना। हेल्थ केयर, अगर अब देखिए हेल्थ एक पब्लिक इंफ्रास्ट्रक्चर है, सरकार को ज्यादा हॉस्पिटल लगाने पड़ेंगे, तो यानी कि सरकार को खर्चा, सरकार का खर्चा बढ़ेगा, प्रॉपर्टी फ्लडिंग एरिया से, ये भी क्लाइमेट चेंज की वजह से। तो इसीलिए carbon pricing ties them to their source through a price, कि जितना कार्बन डाइऑक्साइड एमिट करोगे उतना प्राइस तुमको देना है। हालांकि क्रिटिसिज्म भी होता है green tax का, ये बर्डन है, ये ये एडिशनल टैक्स है पब्लिक ट्रांसपोर्ट पे। अब बसेस पे भी तो लगेगा भाई, ये पब्लिक ट्रांसपोर्ट है, सरकार को और ज्यादा पैसा देना पड़ेगा, वैसे ही मुश्किल होती है।
पेट्रोल और डीजल पे ऑलरेडी काफी ज्यादा टैक्स है, तो green tax जो है वो और ज्यादा बर्डन को स्पाइक कर देगा। इन्फ्लेशन, महंगाई बढ़ेगी भाई, ओवरऑल ट्रांसपोर्टेशन कॉस्ट नहीं बढ़ेगी भाई। पेट अगर मान लो कुछ भी जरा सा भी वृद्धि आई पैसे में तो आपके ही तो ऊपर आएगा, आपको ज्यादा पैसा देना पड़ेगा, ये चीज है। भारत ने अगर व्हीकल्स की बात करें, पॉल्यूशन को कर्व करने के लिए काफी ज्यादा इनिशिएटिव लिए हैं, graded response action plan, FAME, FAME की बात भी हमने की थी, तो ये चीज है। तो green tax की नीड है क्योंकि पाँच परसेंट जो है वो टोटल व्हीकल फ्लीट, जो कमर्शियल व्हीकल्स हैं, पाँच परसेंट कंस्टिट्यूट करते हैं, लेकिन पैंसठ से सत्तर परसेंट व्हीकल पोल्यूशन ही करते हैं, तो इसीलिए भाई बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो ये पॉल्यूटेंट्स है, ये मैं आपको बता ही चुका हूँ कौन कौन से पॉल्यूटेंट जो है वो प्रोड्यूस होते हैं। तो green tax को वही है कि जो भी टैक्स, जो भी पैसा आएगा उसको एयर पोल्यूशन से ही कॉम्बैट करने के लिए यूज किया जाएगा। green tax kya hai बता देंगे, green tax की डेफिनेशन, green tax क्यों ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्यों मिनिस्ट्री ने इसको अप्रूव किया, ठीक है, पूरा डेटा आपके पास है। खुश रहिए, पढ़ते रहिए, जैसे siddhant agnihotri.